Good morning everyone. Today is twenty third of November और डे है मंडे। आज हम करेंगे थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो आपके किसी भी एग्ज़ाम, चाहे वो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, चाहे वो कोई आपके बोर्ड एग्ज़ाम हो टेंथ के, तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। हम इन क्वेश्चन को ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये सभी क्वेश्चन जो वो प्लेन मिरर, समतल दर्पण या कन्वेक्स concave मिरर या कन्वेक्स concave लेंस से रिलेटेड है, क्योंकि इनके बारे में हम लोग जो वो डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। फोर या फाइव फाइव पार्ट में जो वो वीडियो अवेलेबल है, तो आप इनको भी जा करके देख सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक मिल जाए, क्योंकि अगर आप इन वीडियो को देखेंगे तो आप इन क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि इन वीडियो में हमने जो वो पूरा डिस्कस किया कि जो प्लेन मिरर या अच्छा प्लेन मिरर के बारे में हमने बात नहीं की है, कन्वेक्स और concave लेंस या मिरर के बारे में हमने पूरा डिस्कस किया है कि कैसी वो इमेजेस बनाता है। अगर आप इन वीडियो को डिटेल में देख देख लेते हैं पहले तो आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा, आपके अंदर एक समझ विकसित हो जाएगी। तो सबसे पहले प्लेन मिरर के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ कि इसका यूज़ क्या है। बाकी कन्वेक्स और concave के बारे में तो मैं बता ही चुका हूँ, पूरे डिटेल में हम लोग पढ़ चुके हैं। तो प्लेन मिरर जो आपके घर में जैसे हम लोग फेस देखने के लिए यूज़ करते हैं तो वो प्लेन मिरर ही होता है। अगर दो प्लेन मिरर को आमने सामने रखा जाए या पैरेलल रखा जाए तो वो जो वो मल्टीपल इमेज बनाता है। तो इसका यूज़ जो वो ज्वेलरी शॉप में होता है, जैसे कि एक ऑब्जेक्ट को जो वो कई मैक्सिमम मल्टीपल टाइम्स जो वो ये बताता है, ठीक है, दिखाता है, ठीक है। मतलब एक ही चीज़ को जो वो बार मतलब कि कई मतलब कि कई बार जो वो दिखाई देती है, ठीक है। एक ही चीज़ मतलब यहाँ भी दिखाई देगी, इस साइड भी दिखाई देगी, कई साइड जो वो दिखाई देती है। तो ये प्लेन मिरर ही होता है। जैसे बार्बर की शॉप में आपने देखा होगा बाल कटाते बार जो वो पीछे वाला जो हेड हम देखते हैं अपना, तो वहाँ पे प्लेन मिरर ही लगा होता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं थर्टी मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज। ये जो वीडियो होगी वो हिंदी में ही होगी, लेकिन मैं इंग्लिश और हिंदी में दोनों में आपको इनके मीनिंग बताऊँगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश की किरण गमन करती है, ठीक है। प्रकाश की जो किरण होती है, मतलब कि जो रे ऑफ लाइट होती है, वो कैसे ट्रेवल करती है? तो आपको पता है कि वो हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही ट्रेवल करती है, सीधी रेखा में ट्रेवल करती है, ठीक है। टेढ़ी में नहीं करती है, किसी भी दिशा में नहीं कर सकती, ठीक है। कोई नहीं इसमें से इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सीधी रेखा में, क्योंकि जो रे ऑफ लाइट है always travel in straight line, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन है, प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है, ठीक है, प्रकाश का वेग जो है वो न्यूनतम होता है। तो ये पूछ रहा है कि जो वेलोसिटी ऑफ लाइट है, ठीक है, जो वेलोसिटी होती है लाइट की, वेलोसिटी ऑफ लाइट होती है वो सबसे कम कहाँ पे होती है? निर्वात का मतलब है जो वैक्यूम है वहाँ पे कोई गैसेस नहीं है, ठीक है, वैक्यूम, ठीक है, और जल, जल आपको पता है वाटर और वायु में होती है या कांच में होती है, तो सबसे कम किसमें होती है? देखिए सबसे ज़्यादा की बात करते हैं सबसे पहले, जहाँ पे कोई भी डस्ट पार्टिकल या कोई अदर गैसेस नहीं होगी तो वहाँ पे जो वो वेलोसिटी जो वो वेग जो वो ज़्यादा होगा, ठीक है। तो निर्वात में कुछ नहीं होता है तो यहाँ पे जो वो थोड़ी सी ज़्यादा होगी, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है। तो वेलोसिटी ऑफ लाइट जो वो वैक्यूम में सबसे ज़्यादा होगी, फिर उसके बाद आता है वायु, ठीक है, फिर उसके बाद जल, फिर उसके बाद कांच। तो सबसे कम हो गई किसमें? कांच में सबसे कम होती है, जो ग्लास होता है उसमें सबसे कम होती है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि जो सन सनलाइट आती है, ठीक है, सनलाइट, जो सनलाइट है वो अर्थ तक पहुँचने के लिए कितना टाइम लेती है, तो लगभग एट मिनट और ट्वेंटी सेकेंड के आसपास जो वो टाइम लेती है, ठीक है। सेक थर्ड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए थर्ड क्वेश्चन, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, ठीक है, तो पीछे देखने के लिए कौन सा जो है वो दर्पण लगा होता है, तो इसके बारे में हम डिटेल में हम लोग इसको पढ़ चुके हैं कि कौन सा जो है वो दर्पण होता है, कौन सा इसमें जो है वो ठीक है, कौन सा जो है वो मिरर होता है, तो इसमें होता है उत्तल दर्पण, क्योंकि वो सीधी इमेज बनाता है। अगर आपने साइड मिरर में देखा होगा तो बिल्कुल सीधे दिखाई देते हैं और थोड़े छोटे दिखाई देते हैं, ठीक है, लेकिन सीधे दिखाई देते हैं, तो इसका इसमें जो वो उत्तल दर्पण का यूज होता है, कन्वेक्स मिरर का यूज होता है, ठीक है, कन्वेक्स मिरर का इसमें यूज होता है। हाँ, जो पीछे वाला क्वेश्चन था उसमें जो वो स्पीड ऑफ लाइट था, ठीक है, तो अगर आपसे पूछा जाए कि स्पीड ऑफ लाइट कितनी होती है, तो approximate three into ten raise power eight. अगर आपसे एग्जैक्ट पूछा जाए तो two nine nine seven nine two four five eight seven nine two four sorry four five eight metre per second होती है, ठीक है। यहाँ पे टू है, ट्वेंटी नाइन है, तो इसका यहाँ पे approximate three into ten raise power eight ले लिया है मीटर पर सेकेंड, ठीक है, इसको भी आप याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, मोटर कार के हेडलाइट में किसका यूज होता है, ठीक है, तो जब हमने जो वो डिटेल में डिस्कस कर रहे थे तो हमने मोटर हेडलाइट की भी बात की थी, ठीक है। मोटर कार के हेडलाइट में किसका यूज होता है, जो हेडलाइट होती है उसमें जो वो किसका यूज होता है, उसमें होता है अवतल दर्पण का यूज होता है। अवतल मतलब कि concave मिरर, concave मिरर का यूज होता है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि वो जो वो बड़ी इमेजेस वो बनाता है, वो जो वो डाइवर्स करता है, ठीक है, तो इसलिए जो वो अवतल दर्पण का वहाँ पे यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव।
क्वेश्चन नंबर फाइव है समतल दर्पण। अब देखिए समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। समतल दर्पण जो अभी हमने plane मिरर की बात की है, तो plane मिरर में जो वो कैसा दर्पण बनता है, तो उसमें जो वो काल्पनिक बनता है, मतलब कि वो इमेजिनरी होता है, ठीक है। उसको हम अंदर देखते हैं, एक्चुअल में वो वहाँ पे मीट नहीं कर पाता है, तो वो जो वो हमें जो वो जो शीशा होता है, ठीक है, जो मिरर है उसके अंदर हम लोग दिखाई देते हैं, लेकिन एक्चुअल में हम लोग तो बाहर हैं, ठीक है। तो वो जो वह कैसा प्रतिबिंब बनाता है, कैसी जो वो इमेज बनाता है, तो वो एक काल्पनिक बनाता है, ठीक है, इमेजिनरी बनाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है? तो लेंस को जो वो किसमें मेजर किया जाता है, ठीक है, इसका जो यूनिट है वो क्या है, डायोप्टर, ठीक है, डायोप्टर या डी से इसको आप बता सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रकाश की किरणों का पथ दर्शाने वाले चित्र को क्या कहा जाता है? प्रकाश की किरणों का जो पथ होता है उसको दर्शाने वाले चित्र को क्या कहा जाता है? तो प्रकाश की किरणें जो भी बीम आती है, ठीक है, रे ऑफ लाइट, तो जो उसका जो भी दर्शाने वाले चित्र को क्या कहा जाता है, तो उसको जो वो बीम डायग्राम कहा जाता है, ठीक है। बीम डायग्राम मतलब कि जो किरण आरेख है उसको ये कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, टू डायोप्टर, ठीक है, डी का मतलब यहाँ पे डायोप्टर है, क्षमता वाले लेंस का फोकसांतर होता है। अब देखिए टू डी टू डायोप्टर क्षमता वाले लेंस का जो फोकसांतर होता है वो कितना होता है, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी या फिफ्टी। तो याद रखिए ये जो वो फिफ्टी सेंटीमीटर होता है, ठीक है, याद रखिए फिफ्टी सेंटीमीटर होता है। फोकस के बारे में हम लोग डिटेल में स्टडी कर चुके हैं, इसका जो भी आंसर होगा वो होगा fifty centimetre. Question number nine देखिए, किसी उत्तल लेंस का फोकसांतर, ठीक है, उत्तल लेंस मतलब कि जो कन्वेक्स लेंस हो गया, ठीक है, कन्वेक्स लेंस हो गया, ठीक है, उसका जो फोकस अंतर है वो फिफ्टी सेंटीमीटर है, तो उसकी क्षमता कितनी होगी, ठीक है। अभी हमने बात की कि टू डी होगा तो फिफ्टी सेंटीमीटर होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा प्लस के टू डायोप्टर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, प्रकाश की किरणों के समूह को क्या कहा जाता है? तो प्रकाश की किरणें जो होती है उसके जो समूह होता है उसको बोला बोला जाता है किरण पुंज बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, उत्तल लेंस की क्षमता होती है, ठीक है, जो उत्तल लेंस होता है, जो कन्वेक्स लेंस होता है, ठीक है, जो कन्वेक्स लेंस होता है उसकी जो क्षमता होती है, उसकी जो पावर होती है वो कैसी होती है, ऋणात्मक मतलब कि नेगेटिव, धनात्मक मतलब कि पॉजिटिव, ए और बी दोनों होती है, ठीक है। इलेवन का जो आंसर है वो हो जाएगा पॉजिटिव, मतलब कि धनात्मक होती है, ठीक है, क्योंकि जो उत्तल लेंस है वो जो वो धनात्मक क्यों होता है?